गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, इस बीच जहां एक तरफ राजपथ पर कार्यक्रम होना था, उसके साथ ही किसानों को तीन जगह से इजाज़त दी गई थी कि वो एक परेड कर सकें, रैली कर सकें। इसके लिए बाकायदा Delhi पुलिस ने इजाज़त दी थी और इजाज़त थी कि शांतिपूर्ण ढंग से ये जो पूरा रैली का जो कार्यक्रम किया जाएगा वो शांतिपूर्ण ढंग से किया जाएगा। लेकिन तस्वीरें बिल्कुल उलट दिख रही हैं। तस्वीरें आपको दिखाना चाहेंगे जिस तरीके से बैरिकेड्स तोड़े गए, जिस तरीके से किसानों ने उग्र प्रदर्शन करते हुए बैरिकेड्स को तोड़ दिया। पुलिस के साथ उन्होंने लगातार जो जिस तरीके से भिड़ंत हुई उनकी, जिस तरीके से मुठभेड़ भी हुई पुलिस के साथ, और इस बीच टक्कर और इस बीच जो झड़प हुई उसके चलते यहाँ पर देखिएगा तमाम जितने भी यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं जितने भी बैरिकेड्स जो हैं उनको यहाँ पर तोड़ दिया गया। ये सामने बैरिकेड्स लगाए गए थे और बैरिकेड्स जो लगाए गए थे, ये सामने बैरिकेड्स लगाए गए थे। इसमें आपको बता दूं कि पीछे से जब ट्रैक्टर्स आए तो इनको यहाँ पर पुलिस ने रोकने की कोशिश की। जब पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो किसान यहाँ पर नहीं रुके। उनसे कहा गया था कि एक जो अलाइन रास्ते हैं, जो एक रास्ते बताए गए थे कि शंभू बॉर्डर से जिस तरीके से सिक्सटी टू किलोमीटर्स और टीकरी बॉर्डर से सिक्सटी थ्री किलोमीटर्स और जो ये Ghazipur Border था वहाँ से फोर्टी सिक्स किलोमीटर्स का जो रूट एक पहले से अलाइन था, उसके विपरीत जब यहाँ से निकलने की और जाने की कोशिशें की गई तो ये जो बैरिकेड्स थे यहाँ पर किसान जो निकल रहे थे, जो रैली कर रहे थे, उन्होंने ये बैरिकेड्स गिरा दिए। इसके साथ ही जो शांतिपूर्ण ढंग से प्रदर्शन करने की जो पूरी एक प्रक्रिया का जो हिस्सा बनाया गया था उसके बावजूद प्रदर्शन उग्र हुआ। और इसके साथ यहाँ पर आपको तमाम देखिए कांच जो पड़ी हुई है, ये बसों जो यहाँ पर बसें लगाई गई थी, यहाँ पर एक जो पूरा ब्लॉकेज किया गया था, एक जाम किया गया था, क्योंकि एक प्रिस्क्राइब्ड रूट था, एक रूट बताया गया था कि Ghazipur Border से लेके Delhi के अंदर जाने के लिए एक प्रिस्क्राइब्ड रूट था, उस रूट को बताया गया था। लेकिन उसके बावजूद किसानों ने जो काम किया वो बिल्कुल उलट कर दिया। शांतिपूर्ण ढंग से जो अभी तक प्रदर्शन चला आ रहा था, उस बीच आज जब एक बहुत बड़ा कार्यक्रम होने वाला था, जो आज तक ऐसा इतना बड़ा आंदोलन जो नहीं देखा गया था, जो लगभग बीते दो महीने से चल रहा हो और शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा हो, लेकिन उसके बावजूद जो आज छब्बीस जनवरी को जो रैली प्रस्तावित थी उसके बाद इस तरीके से जो हुआ, जो कुछ भी हो आप देख सकते हैं, तस्वीरें आपको ज़्यादा बयां कर सकेंगी कि क्या कुछ यहाँ पर रहा होगा। यहाँ किसान जो ट्रैक्टर से निकल रहे थे उन्होंने रेल जो यहाँ पर बैरिकेड्स लगे थे, बैरिकेड्स को तोड़ दिया है। यहाँ पर बसेस को लगाया गया था, आपको बता दूं यहाँ पर बसेस को लगाया गया था। आप जो पीछे देख सकते हैं Delhi पुलिस की जो बस खड़ी होगी और ये जो इसके बाजू में जो ग्रीन बसेस दिख रही हैं आपको, ये बसेस भी यहाँ पर लगाई गई थी। लेकिन इन बसेस पर भी ट्रैक्टर चला रहे किसानों ने ट्रैक्टर से इसमें तोड़फोड़ कर दी। लेकिन हालांकि अभी तक आपको तस्वीरें बता दूं, तस्वीरें जब संयुक्त किसान मोर्चा के जो बड़े किसान नेता हैं, जो पूरा बैनर तले जिनके ये आंदोलन चल रहा है, उन्होंने इन किसानों को हालांकि अपने आंदोलन का मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने बताया कि ये संयुक्त किसान मोर्चा के किसान नहीं हैं। ऐसी ही तस्वीरें आपको बता दूं कि ITO से भी आ रही हैं। ITO पे भी किसान जो वहां पर पहुंचे हैं रैली करने और जो वहां पर पुलिसकर्मी हैं Delhi पुलिस के, उनके बीच लगातार तमाम झड़प की खबरें आ रही हैं।
Delhi वासियों से एक ही बस उम्मीद है, Delhi वासियों से कहना है कि 26 जनवरी का मौका है, छुट्टी का मौका है, तो ऐसे में अगर आप बाहर निकलना चाहते हैं तो अपना जो, जो भी कार्यक्रम है उसको डिले कर दीजिए, क्योंकि चीज़ें अभी ठीक नहीं हैं।
नगर पंचायत शमशाबाद की ओर से समस्त वासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता है और अपील करता है कि नगर को साफ स्वच्छ बनाए रखें, कूड़ा समय से बाहर फेंकें, नालियों में गंदगी ना करें, कूड़ा कूड़ेदान में ही डालें, कोविड 19 का पालन करें, नगर को साफ स्वच्छ बनाए रखने में हमारा सहयोग प्रदान करें।